हेलो दोस्तों, my name is Tanu, welcome to the session. आज के वीडियो में हम EVS Pedagogy को डिस्कस करने वाले हैं। इसके पहले मैंने पाँच पार्ट में ईवीएस के पेडागॉजी की वीडियोस मैंने बनाई है, जो कि 6 जनवरी तक के पेपर को हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो आज का जो पेपर होगा वो 7 जनवरी का होगा। आज हम 7 जनवरी 2022 के क्वेश्चन पेपर को डिस्कस करने वाले हैं और जिसमें हम ईवीएस के पेडागॉजी वाले सेक्शन को करेंगे। सबसे पहले हम ईवीएस के पेडागॉजी को कंप्लीट करेंगे, ख़त्म करेंगे। ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन पेपर हुए थे, twenty three videos EVS pedagogy की आपको मिलेंगी। उसके बाद 23 वीडियो में आपको ईवीएस का कंटेंट वाला पार्ट मिलेगा जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होगा, और उसके बाद हम cdp वाले सेक्शन पे आ जाएँगे और उसके बाद हम तुरंत हिंदी में आ जाएँगे। तो और अगर टाइम और भी ज़्यादा बचता है अपने पास तो हम अदर पेडागॉजी को भी कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले आज के क्वेश्चन को देखते हैं। सबसे पहले हम EVS Pedagogy वाले सेक्शन पे जाएंगे। आप लोगों को पता ही होगा कि ईवीएस का जो पेडागॉजी वाला सेक्शन होता है, मतलब पूरा ईवीएस जो है वो 60 के बाद के बाद वाला जो सेक्शन होता है वो ईवीएस होता है। तो ईवीएस का जो सेक्शन है वो साठ इकसठ नंबर वाले क्वेश्चन से स्टार्ट होता है और इसमें हम कंटेंट वाले पार्ट को भी करेंगे, छोड़ेंगे कुछ भी नहीं। और लेकिन सबसे पहले हम EVS Pedagogy पर हाथ लगा चुके हैं तो उसको कंप्लीट करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है? हाँ, तो यहाँ से हमारी ईवीएस की पेडागॉजी स्टार्ट हो जाती है। तो आप आज का अपना पहला क्वेश्चन क्या है कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन की बाल केंद्रित प्रकृति किसके कारण होती है? गतिविधि आधारित शिक्षा, रटना रटना शिक्षा मतलब रोट मेमोरिंग वाला याद करके सीखना, पाठ्य पुस्तक आधारित शिक्षा, या फिर सीखने के लिए स्कूल, घर और समुदाय की भागीदारी। तो अभी तक आप लोगों ने इतने सारे क्वेश्चन पेपर किए हैं कि आपको समझ में आ गया होगा कि हमें किस ऑप्शन को काट देना है। तो हमें बाल केंद्रित शिक्षा की बात करनी है, स्टूडेंट सेंट्रिक शिक्षा की बात करनी है। आपको हम बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन को पर्यावरण अध्ययन की बाल केंद्रित प्रकृति किसके कारण होती है? तो गतिविधि आधारित तो होता है। बाल केंद्रित प्रकृति में क्या होता है? गतिविधि आधारित शिक्षा जो है वो एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग जो है उसमें शामिल होती है। तो ये तो है, तो ये ऑप्शन तो हर जगह होगा। रट रट कर सीखना ये तो है ही नहीं। तो सबसे पहले अगर आपको कुछ भी नहीं पता है तो आप बी को हर जगह से काट दीजिए, फिर अगला ऑप्शन हम देखेंगे। आप बी को अगर काट देंगे तो आपके पास सिर्फ दो ऑप्शन बचेंगे, ये भी नहीं हो सकता आंसर, ये भी नहीं हो सकता, और ए तो हंड्रेड परसेंट आंसर है क्योंकि वो चारों ऑप्शन में है। चलिए एक ऑप्शन और देखना पड़ेगा आपको।
एक ऑप्शन आपको और देखना पड़ेगा। पाठ्य आधार, पाठ्य पुस्तक आधारित शिक्षा या फिर सीखने के लिए स्कूल, घर और समुदाय की भागीदारी। तो आप देख ही सकते हैं कि पाठ्य पुस्तक आधारित शिक्षा से बेटर जो है वो शिक्षा सीखने के लिए स्कूल, घर और समुदाय की भागीदारी होगी। तो बाल केंद्रित शिक्षा, बाल केंद्रित प्रकृति किसके कारण होती है पर्यावरण में? तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? डी होगा। पाठ्य पुस्तक आधारित जो शिक्षा होती है वो हमेशा शिक्षण केंद्रित में आती है। ठीक, आपको ये याद रखना है। पाठ्य पुस्तक को जो हम आ, सेंटर मान के बच्चों को पढ़ाने लग जाते हैं तो वो बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति में नहीं आती है, वो टीचर सेंट्रिक में आती है। वो मतलब टीचर उसमें मेन होता है और वो बच्चों को पैसिव कर देता है वहाँ पे। लेकिन ऐसी एक्टिविटी जिसमें कि बच्चा मेन हो, बच्चे के इर्द गिर्द चीज़ें घूमे, तो वो बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति होती है। तो यहाँ पे ए और डी ऑप्शन जो है वहाँ पे बिल्कुल ही सही होगा। और अगला क्वेश्चन देखते हैं। आज का हमारा अगला क्वेश्चन क्या है? प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन का क्या उद्देश्य है? प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन का क्या उद्देश्य है? बच्चों को अपने स्वयं के सीखने पर प्रतिबंधित करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। तो ये तो अब नेगेटिव पॉइंट है ना कि बच्चों को स्वयं के सीखने पर प्रति नहीं, सॉरी प्रतिबंधित नहीं है, प्रतिबिंबित है। बच्चों को अपने स्वयं के सीखने पर प्रतिबिंबित करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, ये बात ठीक है। प्रतिबिंबित का मतलब होता है रिफ्लेक्ट करें, मतलब हम मैंने जो सीखा उसको एक बार रिफ्लेक्ट करके अपने से सोचूं समझूं, इस, इस चीज़ के लिए बच्चों को प्रोत्साहित किया जाए। ऐसा नहीं है कि मैंने बुक में सिर्फ पढ़ लिया, सिर्फ पढ़ लिया, ऐसा नहीं है। उसको रिफ्लेक्ट करना मतलब कि उसको उस पर असाइनमेंट करना, उसको सोचना, उसके बारे में बात करना, डिस्कशन करना, ये सब चीज़ें जो है वो रिफ्लेक्शन में आती हैं। तो बच्चों को इसके लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, ये बात ठीक है। उसके बाद बच्चों को पर्यावरण समस्याओं को हल करने में सक्षम बनाना में भी, और उसके बाद बच्चों को नए ज्ञान का सृजन करने के लिए संलग्न करना, ये भी सही बात है। नए ज्ञान का सृजन करने के लिए बच्चों को संलग्न करना, तो पर्यावरण अध्ययन का ये उद्देश्य होता है, बिल्कुल ठीक बात है। और ये बात भी बिल्कुल ठीक ही है कि बच्चों को पर्यावरण पर्यावरणीय समस्याओं को हल करने में सक्षम बनाना, तो इसमें भी कोई गलत बात नहीं है, ये बात भी ठीक है। अगला है कि बच्चों को ज्ञान के एक निश्चित निकाय के प्रति के प्राप्तिकर्ता के रूप में व्यवहार करना, एक निश्चित निकाय के प्राप्तकर्ता के प्रति एक व्यवहार करना, तो ये बात बिल्कुल भी सही नहीं है कि बच्चा जो है वो एक <clears throat> बच्चों को ज्ञान के एक निश्चित निकाय के रूप में आ, के रूप में बच्चों से बिहेव करना, तो ये बात ठीक नहीं है।
यहाँ पे आप इंग्लिश में देखेंगे तो to treat children as receiver of a fixed body of knowledge, मतलब कि बच्चा जो है वो ज्ञान का एक निकाय है, एक फिक्स्ड बॉडी है जिसमें, जिससे कि हम चीज़ों को रट लेंगे और उससे जो पूछा जाएगा वो बता देगा। तो ये ऑप्शन जो है वो सही नहीं होगा। बच्चों को इंगेज करना, नए नॉलेज को क्रिएट करने में ये ऑप्शन होगा, और इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम को सॉल्व करना ये भी ऑप्शन होगा, और अपना, अपने लर्निंग पर रिफ्लेक्ट करना ये भी ऑप्शन जो है वो सही होगा। तो यहाँ पे हमारा आंसर कौन सा बनेगा, ए, बी और सी। यहाँ पे आंसर कौन सा बनेगा, ए, बी और सी। डी वाला होगा नहीं। एक निश्चित निकाय प्राप्तिकर्ता के रूप में व्यवहार करना, मतलब बच्चा एक कोई फिक्स्ड बॉडी है और उसने चीज़ों को रट लिया है, उससे जब पूछो तो वो बता देगा। इस तरीके से बच्चों के साथ व्यवहार नहीं करना है। तो डी ऑप्शन अगर आप काट भी देंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा। और अगला क्वेश्चन है कि प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के संबंध में कौन सा कथन सही है? प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के विषय में कौन सा कथन सही है? कौन सा कथन सही है? तो पर्यावरण, पर्यावरण अध्ययन विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और, और पर्यावरण शिक्षा की अवधारणाओं और मुद्दों को एकीकृत करता है। प्राथमिक स्तर पर पर्यावरण अध्ययन के बारे में कौन सा कथन सही है? तो मैंने आपको तीन चार बार ये कल के वीडियो में भी बताया था और बहुत इसके पहले भी मैं बता चुकी हूँ कि जो प्राइमरी लेवल पे जो पर्यावरण होता है उसमें सामाजिक विज्ञान भी होता है, पर्यावरण की शिक्षा की अवधारणा और मुद्दे होते हैं, ये बात ठीक है। उसके बाद इसमें मतलब तीन सब्जेक्ट को इंक्लूड करते हैं, पर्यावरण अध्ययन को भी, सामाजिक विज्ञान को भी और साइंस को भी इंक्लूड करते हैं। ये बात तो ठीक है, पहला ऑप्शन तो ठीक है। अगला क्या है कि रचनात्मक रचनात्मकता विकसित करने के लिए केवल एक शिक्षण अधिगम पद्धति का उपयोग करना चाहिए। यहाँ पे सबसे बड़ा इंडिकेटर ये है, क्योंकि हम एक बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति की बात करते हैं तो उसमें हमें अलग अलग शिक्षा पद्धति को इंडिविजुअल डिफरेंसेस को ध्यान में रख के पढ़ाना पड़ता है। तो सिर्फ एक शिक्षण अधिगम की प्रकृति, ये तो बिल्कुल ही गलत है, ये तो होगा ही नहीं। ईवीएस पाठ्य पुस्तकें ही सीखने के लिए एकमात्र साधन है, एकमात्र साधन ये भी गया, क्योंकि ईवीएस की पाठ्य पुस्तकें जो हैं वो सब हेल्प करने के लिए होती हैं। ईवीएस में ज़्यादातर बच्चे जो हैं वो अपने सोसाइटी, अपने घर, अपने परिवार, अपने दोस्तों, अपने विद्यालय से सीख लेते हैं। इसके लिए एकमात्र साधन जो है वो पाठ्य पुस्तकें ही नहीं है, ये भी नहीं होगा। यह शिक्षण आधारित है। तो यहाँ पे ऑप्शन वाला क्वेश्चन नहीं है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है वो आपके पास बिल्कुल ही सही क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ए होगा। तो ये जो आपको आंसर मिल रहा है कि पर्यावरण अध्ययन, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा की अवधारणा और मुद्दों को मुद्दों को एकीकृत करता है। यहाँ पे आपने देखा विज्ञान को भी इसने शामिल कर लिया, सामाजिक विज्ञान को भी शामिल कर लिया और पर्यावरण की शिक्षा को। ये क्वेश्चन तीन चार रूप में आपको अलग अलग देखने को मिलता है, तो आप इसको अच्छे से याद कर लीजिए कि पर्यावरण जो है प्राइमरी लेवल पे उसमें साइंस भी होता है, सोशल साइंस भी होता है और पर्यावरण की शिक्षा तो शामिल होगी ही होगी। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। कल के आ, मतलब क्वेश्चन पेपर में भी ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से पूछा गया था। अगला है कि प्राथमिक स्तर पर ईवीएस सीखने के लिए क्या चुनौती है? प्राथमिक स्तर पर ईवीएस को सीखने की क्या चुनौतियां हैं? रट कर सीखना, सम्मित आधारित सीखने का स्तर मतलब मेमोरी बेस्ड लर्निंग। यहाँ पे अगर देखें कि याद करके सीखना रोट लर्निंग हो गया और उसके बाद मेमोरी बेस्ड लर्निंग हो गया। और उसमें क्या पूछा है कि क्वेश्चन में सीखने की क्या चुनौतियाँ हैं, क्या चैलेंजेस हैं ईवीएस को सीखने की। और उसके बाद कॉन्सेप्ट को डिस्क्राइब करना, डिस्क्रिप्शंस ऑफ कॉन्सेप्ट हो गया। और to give opportunities to children to construct knowledge for themselves. तो सबसे बड़ी चुनौती के बारे में यहाँ पे सबसे बड़ी चुनौती के बारे में यहाँ पे पूछा जा रहा है। तो सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो ईवीएस के लर्निंग में प्राइमरी लेवल पे क्या होता है? डी ऑप्शन जो है वो क्या है कि बच्चों को अपने ज्ञान के लिए निर्माण का, ज्ञान का निर्माण करने का अवसर देना। ये एक चुनौती भी है क्योंकि बच्चे को अगर हम अवसर दे रहे हैं तो उसमें वो कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, इन सब का टीचर को बहुत ही अलर्ट रख के, अलर्ट होके ख्याल रखना पड़ता है। सी रट कर सीखना कोई चुनौती नहीं है, मेमोरी बेस्ड लर्निंग भी चुनौती नहीं है, अवधारणाओं का विवरण भी चुनौती नहीं है, लेकिन बच्चों को अपने लिए ज्ञान का निर्माण करने का अवसर देना यह एक चुनौती है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल भी सही है। अगर आपको ये क्वेश्चन बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है तो आप इस तरीके से भी देख सकते हैं कि रट कर सीखना और ये मेमोरी बेस्ड लर्निंग, ये दोनों दोनों एक ही बातें हैं। अगर इसमें से कोई आंसर होता तो दो ऑप्शन तो दिया ही नहीं होता, ये दोनों तो ऐसे ही कट जाएंगे। और सबसे पॉजिटिव क्या है, बच्चों को अपने ज्ञान का निर्माण करने का अवसर देना। यहाँ पे इस तरीके से भी आप आंसर निकाल सकते हैं। बच्चों के लिए ईवीएस की कक्षा में अधिकतम क्या होना चाहिए? बच्चों के लिए ईवीएस की कक्षा में अधिकतम क्या होना चाहिए? वाद विवाद का प्रावधान, अनुभवात्मक सीखना, कहानियाँ, तथ्य और सूचनाएं। तो अधिकतम क्या होना चाहिए? वाद विवाद का प्रावधान, वाद विवाद को इन्होंने इंग्लिश में क्या लिखा है? डिबेट। डिबेट का प्रोविज़न करना और डिबेट का प्रावधान करना, मतलब डिबेट, वाद विवाद, वाद विवाद का प्रावधान करना, ये बात ठीक है। अनुभवात्मक सीखना तो भाई है ही, इसमें तो एक्सपीरियंशियल लर्निंग तो है ही, और कहानियाँ ये भी एकदम है ही, क्योंकि ईवीएस की बुक जो है वो कहानियों पर ही बेस्ड होती है। तो ए बी तो बिल्कुल है और सी भी है, डी तो है ही नहीं, क्योंकि तथ्य और सूचनाओं को शामिल करना इम्पॉर्टेंट नहीं होता है।
तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा आंसर? यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा? ए, बी और सी तीनों ही ऑप्शन जो है वो हमारा आंसर होगा। ए, बी और सी तीनों ही ऑप्शन हमारा होगा। क्वेश्चन पेपर जो है अगर वो मल्टीपल सेलेक्टिव उन्होंने बहुत सारे क्वेश्चंस को इन्होंने बनाया ज़रूर है, लेकिन बहुत टफ नहीं बनाया है। आप देख सकते हैं कि अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपको खुद ही लेवल पता चल रहा होगा। और अगला क्या है कि प्राथमिक स्तर पर ईवीएस के पाठ्य चर्चा पाठ्यचर्या में पाठ्यचर्या में उप विषय क्या है? सब थीम की बात किया जा रहा है। Sub theme in the syllabus of EVS at primary level. Primary level पर सब थीम क्या है? प्राइमरी लेवल पर ईवीएस के पाठ्यक्रम में सब थीम जो है वो सब थीम कौन सा है इसमें से? फैमिली एंड फ्रेंड, ये ये एक थीम है। छः थीम में से एक फैमिली एंड फ्रेंड एक थीम है, और शेल्टर भी है, ट्रैवल भी है, लेकिन प्लांट्स जो है वो किसमें आते हैं? ये प्लांट्स जो है वो किसमें आते हैं? वो सब थीम सब थीम के अंतर्गत आते हैं। प्लांट्स जो है वो सब थीम के अंतर्गत आते हैं। और मैंने एक थीम पे वीडियो बनाई है, अगर आपको छः थीम पता नहीं है तो आप उसको अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि हर एक क्वेश्चन पेपर में थीम से क्वेश्चंस आ रहे हैं। और ईवीएस की सार्थक सीख दी जा सकती है। ईवीएस सामग्री को विषयगत रूप से आयोजित करके, वास्तविक संवाद और वृत्तांत के द्वारा, प्रयोग के द्वारा, विद्यार्थियों के द्वारा दिए गए उत्तरों का मौखिक मूल्यांकन करके। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि ईवीएस की सार्थक सीख किससे दी जा सकती है? तो ईवीएस सामग्री को विषयगत रूप से आयोजित करके, ये बात ठीक है। वास्तविक संवाद और वृत्तांत के द्वारा, मतलब वास्तविक रूप से संवाद किया जाए, बातचीत किया जाए, और वृत्तांत जो है, वृत्तांत का मतलब वृत्तांत जो है वो क्या है इसमें? Meaningful learning of EVS can be given. EVS की मीनिंगफुल लर्निंग कैसे दी जा सकती है, सार्थक शिक्षा कैसे दी जा सकती है? तो ईवीएस का जो थीम है उसको थीम वाइज ऑर्गेनाइज करके, या फिर by real dialogues and narrative. Narrative का मतलब क्या होता है कि कहानियों टाइप की चीज़ें होती हैं, तो उस रियल डायलॉग मतलब रियल डायलॉग मतलब संवाद, बातचीत से और रियल कहानियों के माध्यम से, या फिर बाई एक्सपेरिमेंटेशंस, एक्सपेरिमेंट के द्वारा, या फिर by oral assessment of answers given by student. मतलब जो बच्चे हैं उन्होंने ओरली जो भी आ, मतलब उन्होंने जो भी आंसर दिया है उसका ओरली आकलन कर देना। इसके द्वारा आप बच्चों को मीनिंगफुल लर्निंग मतलब कि सार्थक अधिगम दे सकते हैं पर्यावरण की। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो यहाँ पे सही है? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आ, तो चौथा ऑप्शन तो आपको बिल्कुल ही सही लग नहीं रहा होगा, क्योंकि पेपर, पेन पेपर टेस्ट या फिर बच्चे ने कुछ आंसर दिया उसके बेस पे आप उसको जज कर दे, तो ऐसी बातें CTET में बहुत ही नेगेटिव होती हैं और सीसीई में भी ऐसी बातें, ऐसी बातों को नेगेटिव माना गया है, क्योंकि बच्चों का हमें होलिस्टिक डेवलपमेंट करना होता है, हमें चारों तरफ की चीज़ें बच्चों की देखनी होती है। ये नहीं कि सिर्फ जिन्होंने कॉपी में जो लिखा उसी से उसका मूल्यांकन होगा, बच्चे के हर एक पक्ष को देखा जाता है इसमें। तो सिर्फ मौखिक विद्यार्थियों के द्वारा दिए गए उत्तर का सिर्फ मौखिक मूल्यांकन कर दिया जाए तो ये ऑप्शन जो है वो नहीं होगा। तो अगर आपका ये ऑप्शन नहीं होगा तो आप देख सकते हैं कि आपका कौन सा ऑप्शन होगा। तो जहाँ जहाँ पे डी है आप उसको निकाल दीजिए, तो ये हट गया, तो यहाँ पे ए बी और सी आंसर हो जाएगा। लेकिन अब देख लेते हैं कि ए बी और सी सही क्यों है। तो ईवीएस सामग्री को, ईवीएस सामग्री का मतलब जो है ईवीएस सामग्री को विषयगत रूप से आयोजित करके, ईवीएस का जो भी कंटेंट है उसको थीमेटिकली ऑर्गेनाइज करके, उसको मतलब थीम वाइज ऑर्गेनाइज करके बच्चों को सिखाया जाए, तो ये सही बात है, अच्छी बात है ये। उसके बाद इससे बच्चा सीख लेगा, मीनिंगफुल लर्निंग कर लेगा। वास्तविक संवाद और वृत्तांत, मतलब बच्चों को छोटी छोटी कहानियाँ बताई जाएँ, डायलॉग्स बताए जाएँ, तो बच्चा इससे भी सीखता है पर्यावरण में। उसके बाद प्रयोग के द्वारा तो बच्चे सीखते ही हैं, पेड़ पौधों के बारे में कुछ प्रयोग करेंगे, मतलब कोई छोटी छोटी चीज़ें वो प्रयोग करके सीखते रहते हैं इसमें। तो ए बी और सी जो है वो बिल्कुल सही ऑप्शन होगा, मतलब यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन जो है वो सही है। और अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, ईवीएस के संबंध में प्रासंगिकता का मतलब क्या है? ईवीएस के संबंध में प्रासंगिकता का मतलब ईवीएस को सरल से जटिल तक सीखना, ज्ञात से अज्ञात की ओर ईवीएस सीखना, उदाहरण के माध्यम से ईवीएस को सीखना, या फिर या फिर क्या है, ईवीएस सामग्री को वास्तविक जीवन स्थितियों और विद्यार्थियों के तत्काल वातावरण से जोड़कर सीखना। तो ये बात तो आपको मतलब समझ में ही आ गई है कि डी ऑप्शन ही सही होगा। एक मतलब आ, सब ऐसा बोलते हैं और मैंने भी मतलब एनालाइज एनालाइज किया है कि अगर आपको क्वेश्चन समझ में ना आए तो आप सबसे बड़े ऑप्शन की तरफ चले जाएँ। कई बार वो ऑप्शन जो है वो सही हो जाते हैं। अगर नहीं आ रहा है तो, अगर आ रहा है तो ठीक है, अगर समझ में ही नहीं आ रहा है तो आप बड़े ऑप्शन की तरफ चले जाएँ। तो ईवीएस को सरल से जटिल की ओर सीखना, ये बात ये बात ख़राब नहीं है या गलत नहीं है, ठीक है, लेकिन सबसे बेस्ट ऑप्शन की तरफ आपको जाना है। ज्ञात से अज्ञात की ओर सीखना ये भी ठीक है, उदाहरण के माध्यम से ईवीएस को सीखना ये भी ठीक है, लेकिन ईवीएस सामग्री को वास्तविक जीवन स्थितियों और विद्यालय के तत्काल वातावरण से जोड़कर सीखना, ये बात सबसे सही है। चारों ऑप्शन में से ये बात जो है वो सबसे सही है, इसलिए आपका डी ऑप्शन होगा। अब आप देख सकते हैं कि इसमें गलत तो कुछ भी नहीं है, ज्ञात से अज्ञात की ओर, सरल से जटिल की ओर, उदाहरण के माध्यम से सीखना, ये सब सही है, लेकिन सबसे बेस्ट क्या है, आपको डी लगाना है। तो इस तरीके से आपको ऑप्शन जो है वो चूज़ करने होते हैं एग्जाम में। और 84 नंबर वाला क्वेश्चन अगर देखें तो भोजन विषय के मुद्दे विद्यार्थियों के लिए सार्थक और प्रमाणित हो सकते हैं यदि, भोजन एक थीम है, भोजन क्या है? एक थीम है और इसके मुद्दे विद्यार्थियों के लिए सार्थक और प्रमाणिक हो सकते हैं यदि मुद्दों के इर्द गिर्द समूह कार्य और चर्चाएँ आयोजित किया जाए, प्रश्नोत्तरी आयोजित की जाए, शिक्षकों के द्वारा प्रदर्शन किया जाए, पाठ्य पुस्तकीय संसाधन के रूप में शामिल हों। बात सब ठीक है, लेकिन सबसे बेस्ट क्या है? ए ऑप्शन होगा। क्यों? क्योंकि आ, मुद्दों के इर्द गिर्द समूह कार्य और चर्चाएँ आयोजित किया जाए, तो ये ऑप्शन जो है वो सबसे बेस्ट है। चाहे वो भोजन के विषय में कोई भी मुद्दा हो या किसी भी विषय में मुद्दा हो, जिसमें कि मुद्दे के आ, आसपास जो है वो समूह कार्य बच्चों से कराया जाए, उनसे उसके बारे में बातचीत करने के लिए कहा जाए, जैसे दस बच्चों को बैठा के चर्चाएँ उस पर आयोजित कर दी जाए तो दस तरह की बातें निकल के आएंगी। लेकिन प्रश्नोत्तरी आयोजित करना गलत नहीं है, लेकिन सबसे बेस्ट वन है। शिक्षक जो है प्रदर्शित करके बच्चों को सिखा सकते हैं, ये भी खराब नहीं है, गलत नहीं है, लेकिन सबसे बेस्ट वन है। पाठ्य पुस्तक के संसाधन के रूप में कार्य करेंगी, ये बात ठीक है, उसमें इन्फॉर्मेशन दिया गया होगा, फिगर दिया होगा, सब कुछ दिया होगा, लेकिन अगर आपको चारों ऑप्शन में से चूज़ करना है तो आप वन की तरफ जाएंगे कि उसमें जिस एक्टिविटी में बच्चा सबसे ज़्यादा इंगेज होगा वही ऑप्शन सही होगा पेडागॉजी में। तो ये ऑप्शन में बच्चा ज़्यादा इंगेज है, तो ये ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। और अगला क्वेश्चन क्या है कि ईवीएस सीखने के लिए कौन सबसे अच्छा संसाधन हो सकता है? ईवीएस सीखने के लिए चारों ऑप्शन में से सबसे अच्छा ऑप्शन कौन सा है? क्षेत्र भ्रमण का आयोजन करना, स्कूल पुस्तकालय, ट्विटर और ट्विटर और फेसबुक, ट्विटर और फेसबुक। तो आप देख सकते हैं कि ईवीएस में आप किसको लगाएंगे? तो क्षेत्र भ्रमण का आयोजन करना जिसमें कि बच्चा ज़्यादा इंगेज होगा, वही ऑप्शन जो है वो सबसे अच्छा रिसोर्स होगा। मतलब यहाँ पे अगर आप देखेंगे ट्विटर ट्विटर पे आप कितने कुछ वर्ड्स में ही अपनी बातों को लिख सकते हैं। फेसबुक, ये सब तो सोशल मीडिया हो गए, ये सब ईवीएस को प्राइमरी लेवल पर सिखाने के लिए बेस्ट नहीं हो सकते। और स्कूल का लाइब्रेरी वो भी बच्चों को प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं दे पाएगा, तो ये भी नहीं होगा। क्षेत्र भ्रमण का आयोजन करना, बच्चों को फील्ड ट्रिप पे लेकर जाना, उनको जू में लेकर जाना, मतलब उनको रियलिस्टिक चीज़ों को दिखाना जिससे कि वो जान पाए, समझ पाए, तो वहाँ पे ए ऑप्शन जो है वो ज़्यादा सही होगा। तो आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन एग्ज़ाम हुआ ज़रूर था, बहुत सारे पेपर बनाए ज़रूर गए थे, लेकिन क्वेश्चन पेपर बहुत टफ नहीं है। तो आप प्रीवियस ईयर को, मतलब इस साल के पेपर को ही आप अगर प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपका डर भी निकल जाएगा और आप अच्छा कर पाएंगे एग्ज़ाम में। और जल थीम से संबंधित मुद्दों को प्रभावी ढंग ढंग से सीखा जा सकता है यदि जल एक थीम है, जैसा कि हमने बात किया छः थीम के बारे में, तो इसमें से फूड एक थीम हो गया, वाटर एक थीम हो गया, तो जो जल एक थीम है, जल एक थीम है, जल से संबंधित, जल थीम से संबंधित मुद्दों को प्रभावी ढंग से सीखा जा सकता है यदि रोल प्ले आयोजित किए जाते हैं, बच्चों के बीच वास्तविक संवाद को प्रोत्साहित किया जाता है, संरचित क्षेत्र भ्रमण आयोजित किया जाता है, बच्चों को निबंध लिखने के लिए कहा जाता है, बच्चों को निबंध लिखने के लिए कहा जाता है।
तो बच्चों को निबंध लिखने के लिए कहा जाता है, उतनी अच्छी बात नहीं है। रोल प्ले आयोजित किए जाएँ, ये बात ठीक है, इसमें कोई खराबी नहीं है, बच्चे इंगेज होंगे, एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करेंगे, वो अपने रियल लाइफ से रिलेट कर पाएँगे और सीख पाएँगे, ये बात बिल्कुल ठीक है। बच्चों के बीच वास्तविक संवाद को प्रोत्साहित किया जाए, बिल्कुल ठीक है, बच्चों को रियल डायलॉग में इंगेज किया जाए, उनको इंकरेज किया जाए ऐसी चीज़ें करने के लिए, तो ये बात भी बिल्कुल ठीक है। संरचित क्षेत्र भ्रमण आयोजित किया जाए, संरचित संरचित क्षेत्र भ्रमण जो है वो आयोजित किया जाए, तो ये बात भी ठीक है कि क्षेत्र का भ्रमण आयोजित करना, ये बात भी बिल्कुल ही ठीक है। तो और निबंध लिखने के लिए कहा जाना, तो इससे बच्चों का मूल्यांकन या आकलन नहीं हो पाएगा। तो जल को थी, जल थीम से संबंधित मुद्दों को प्रभावी ढंग से बच्चे रोल प्ले के द्वारा सीख सकते हैं, वास्तविक संवाद को के प्रोत्साहन के द्वारा भी सीख सकते हैं और क्षेत्र भ्रमण आयोजित करके बच्चों को भी, बच्चों को अच्छे से सिखाया जा सकता है। तो ए, बी और सी ऑप्शन जो है यहाँ पे बिल्कुल ही सही है। और अगला क्वेश्चन क्या है कि ईवीएस पाठ्य पुस्तक में, ईवीएस के पाठ्य पुस्तक, ईवीएस के पाठ्य पुस्तक में पाठ्य पुस्तकों में ईवीएस सीखने के लिए वास्तविक घटनाएँ होती हैं क्योंकि वे सीखने के समृद्ध स्रोत होते हैं, वे बच्चों के लिए प्रासंगिक वातावरण प्रदान करते हैं, वे पहले की परिचित घटनाओं को फिर से देखने का अवसर प्रदान करते हैं। शिक्षक आसानी से ईवीएस के विषयों के आसपास शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का संचालन कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि ईवीएस पाठ्य पुस्तक में ईवीएस सीखने के लिए वास्तविक घटनाएँ होती हैं, वास्तविक घटनाएँ होती हैं क्योंकि वे सीखने के समृद्ध स्रोत हैं। ये बात ठीक है, इसमें गलत नहीं है। वे बच्चों के लिए प्रासंगिक वातावरण प्रदान करते हैं, ठीक ठाक है। वे पहले से परिचित घटनाओं को फिर से देखने का अवसर प्रदान करते हैं। बहुत सारी कहानियाँ, घटनाएँ उसमें दी गई होती हैं, उनको हम मतलब हो चुकी होती हैं, अब बच्चा छोटा है उसको तो पता नहीं है, लेकिन वो उस बुक के माध्यम से उन्हें जान पाता है। और जैसे कि उसमें कर्णम मल्लेश्वरी की कहानी दे दी गई है, तो कर्णम मल्लेश्वरी कितने पहले की थी, लेकिन जब बच्चा उस किताब को पढ़ेगा, छोटा सा बच्चा रहता है, जब बुक को पढ़ता है तब वो जान लेता है कि हाँ एक कर्णम मल्लेश्वरी भी थी, उनके बारे में जान लेता है। मतलब बहुत सारी चीज़ों के बारे में किताब से उसे पता चलती है। और शिक्षक आसानी से ईवीएस के विषय के आसपास शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का संचालन कर सकते हैं, ये भी बात ठीक है। ठीक है, लेकिन उन्होंने ऑप्शन में डी को कहीं समाहित नहीं किया है, तो यहाँ पे यहाँ पे आप इस ऑप्शन में जाएंगे क्योंकि मैक्सिमम चीज़ें इसी में इंक्लूड की गई हैं। तो ईवीएस सीखने के लिए वास्तविक घटनाएं, ईवीएस पाठ्य पुस्तक में ईवीएस सीखने के लिए वास्तविक घटनाएं होती हैं क्योंकि वे सीखने के समृद्ध स्रोत होते हैं, ये बात बिल्कुल ठीक है। बच्चों के लिए प्रासंगिक वातावरण प्रदान करते हैं, ये भी ठीक है। और पहले से परिचित घटनाओं को फिर से देखने का अवसर प्रदान करते हैं, तो ये वन टू एंड थ्री बिल्कुल ही ठीक है। डी भी गलत नहीं था, लेकिन उन्होंने डी को शामिल नहीं किया, तो आप ए बी और सी ही मानेंगे। मैं कोई भी आंसर आपको इधर उधर से नहीं बता रही हूँ, जो आंसर आंसर की में आया हुआ है वही आंसर मैं आपको बताऊंगी।
उसके बाद सीखने में सुधार का आकलन, सीखने में सुधार पर आकलन का बिंदु क्या होता है? सीखने के लिए, सीखने में सुधार करना है तो सीखने के लिए आकलन करेंगे, सीखने का आकलन करेंगे, सीखने के रूप में आकलन करेंगे, सीखने के रूप में आकलन करेंगे और या फिर औपचारिक स्थितियों से संबंधित आकलन करेंगे। तो सुधार के लिए आकलन करना है तो सीखने के लिए ही आकलन होगा ना, फॉर्मेटिव होगा, रचनात्मक होगा। सीखने के लिए जो आकलन होता है, मतलब सीखने में सुधार करने के लिए जो आकलन होता है वो सीखने के लिए आकलन, आकलन फॉर्मेटिव होता है या फिर रचनात्मक कहेंगे। और सीखने का आकलन का मतलब क्या होता है? समेटिव होता है, योगात्मक आकलन होता है। हम जो सीख चुके हैं उसका आकलन करना है। सीखने के रूप में आकलन करना मतलब पीयर सेल्फ असेसमेंट। तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। और अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन देखिए कि ईवीएस में सह में सहपाठी आकलन क्या है? ईवीएस का जो सहपाठी आकलन है वो क्या है? सीखने के रूप में आकलन करना, सीखने के बारे में आकलन करना, सीखने के परिणामों में। देखिए यहाँ पे ये पीयर असेसमेंट, सहपाठी के द्वारा आकलन, ये वाला क्वेश्चन आ गया यहाँ पे। और उसके बाद सीखने के परिणामों का आकलन करना, सीखने के परिणामों का आकलन करना, और यहाँ पे क्या हो गया? सीखने का आकलन करना। तो मैंने आपको पहले ही बताया सीखने का आकलन जो है वो समेटिव असेसमेंट होता है, तो ये तो शामिल नहीं होगा। सीखने के परिणामों का आकलन करना ये भी इसी में आएगा। सीखने के बारे में आकलन करना तो ये भी नहीं आएगा, पीयर में सीखने के रूप में होता है। एक बार हम इसके इंग्लिश वर्जन को भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे पीयर असेसमेंट में आपको क्या याद रखना है, और यही आंसर की में आंसर है, तो इसलिए आपको यही याद रखना होगा कि असेसमेंट एज लर्निंग, यहाँ पे यही आंसर होगा, ए ऑप्शन सही होगा। और यहाँ पे assessment about learning, learning outcome का इवेल्युएशन करना या फिर असेसमेंट ऑफ लर्निंग, दोनों सेम ही चीज़ है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन होगा? तो ए ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ठीक होगा। उसके साथ और कोई मैच इसलिए नहीं कर रहा है क्योंकि आप देख सकते हैं कि ये दो सी और डी तो सी सेम ही बातें हैं, सी और डी तो सेम बातें हैं और वो तो हो ही नहीं सकता, सी जहाँ जहाँ है वो तो हो ही नहीं सकता। ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल यहाँ पे सही हो जा रहा है। इस तरीके से आप एलिमिनेट भी कर सकते हैं, जैसे कि आपने कहीं पढ़ लिया कि एस का मतलब सेल्फ होता है, मे बी किसी ऑप्शन में उन्होंने सही कर दिया होगा, लेकिन आप इस क्वेश्चन में अगर देखेंगे तो अगर आपको पता ही नहीं है कि पीयर असेसमेंट होता क्या है, सहपाठियों के द्वारा आकलन क्या होता है, आपको पता ही नहीं है, ठीक। तो अगर आप, आपको ये तो पता है ना कि जो लर्निंग का परिणाम, जो सीखने के परिणाम का आकलन किया जाता है वो योगात्मक मूल्यांकन मतलब कि समेटिव इवैल्यूएशन होता है। और यहाँ पे ये जो है सीखने का आकलन करना वो भी समेटिव में ही आता है। तो दोनों ऑप्शन तो हो ही नहीं सकते। तो अगर ये दोनों ऑप्शन सी और डी हो ही नहीं सकते, सी तो हर जगह है, तो ये कट गया, ए ऑप्शन जो है वो सही होगा। इस तरीके से आपको आंसर लगाना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन पेपर इसी तरीके से बनाया जा रहा है। एग्जैक्ट आपको आंसर पता भी रहता है तो कन्फ्यूजन हो जाएगा या फिर गलत हो जाएगा। इस तरीके से आप अगर एलिमिनेशन मेथड को अपना के क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो सही होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। मेरी तो यही टेक्निक थी। और लास्ट क्वेश्चन आज का क्या है कि एक ईवीएस शिक्षक एक आकलन उपकरण का उपयोग करता है जो ना केवल सबसे अच्छा बल्कि एक समय में बच्चे के सभी प्रकार के कार्य या गतिविधियों को एकत्र करता है। शिक्षक किसका उपयोग कर रहा है? देखिए क्वेश्चन में क्या कहा रहा जा रहा क्या कहा जा रहा है कि एक ईवीएस शिक्षक एक आकलन उपकरण का उपयोग करता है, एक आकलन के उपकरण का यूज़ कर रहा है। ये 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 वीडियो मैंने मतलब अपने cdp वाले कंप्लीट कोर्स में मैंने बनाई थी, आप देख सकते हैं। जो ना केवल सबसे अच्छा बल्कि एक समय में बच्चे के सभी प्रकार के कार्य या गतिविधियों को एकत्र कर लेता है। तो इस इसमें शिक्षक जो है किसका यूज़ कर रहा है? तो आप आपको पता ही है कि इसमें कि सारी चीज़ों को बच्चों के बच्चों के ना केवल सबसे अच्छा बल्कि सभी प्रकार के कार्य और गतिविधियों को एकत्र पोर्टफोलियो में किया जाता है। तो आपको अब क्या करना है, आपको मान लीजिए पोर्टफोलियो के बारे में कुछ पता ही नहीं, जिन्होंने पहली बार, जिनको पहली बार एग्ज़ाम देना है या फिर जिनको नहीं पता है या उनको याद नहीं है, कन्फ्यूज़न है, अब उसको क्या करना है यहाँ पे, उसको करना यह है कि पोर्टफोलियो हेडिंग डालना है और उसको लिखना है। ये लिखना है कि पोर्टफोलियो में ना केवल सबसे अच्छा बल्कि एक समय में बच्चे के सभी प्रकार के कार्य या गतिविधि को एकत्र किया जाता है। अगर आपने इसको इस पॉइंट में एक हेडिंग बना के लिख लिया, ठीक, ऐसा मैंने रूब्रिक्स के बारे में भी बताया था, अगर आपने उसको भी लिखा होगा एक पेज पे, तो इस तरीके से जो अधिगम का आकलन करने के उपकरण हैं, उस उस जितने भी चार पांच उपकरण हैं उन उपकरण से क्वेश्चन हर बार आए हुए हैं। तो आप अगर उसके नोट्स एक पेज में बना लेंगे, मतलब पांच हेडिंग लिख लेंगे, तो नेक्स्ट टाइम जब पांचों में से कोई भी क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में तो आप कर ले जाएंगे। आपको कहीं से उसके लिए कोई किताब या कुछ भी नहीं पढ़ने की ज़रूरत है। अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से ऐसे ही नोट्स बनाए जाते हैं, जो चीज़ें आपको नहीं पता है आप उसको लिख लीजिए, जो चीज़ें पता है उसको मत लिखिए। और मुझे लगता है कि हाँ ये वाला जो पोर्शन होता है वो कंफ्यूज कर ही देता है, तो इसलिए आपको ये पोर्टफोलियो के बारे में, रूब्रिक्स के बारे में, एनेक्डोटल रिकॉर्ड के बारे में, और ये सब लिख के आपको तीनों, ये तीनों पॉइंट तो आप लिख ही लीजिए कहीं कहीं से नहीं। प्रीवियस ईयर मैंने जो भी कराया है उसमें मैंने मतलब मेरा भी बताया हुआ मत लिखिए, जो कि CTET ने क्वेश्चन पूछा है जी, CTET ने आंसर दिया उसके बेस पे आप लिखिए, क्योंकि आपको एग्ज़ाम उसी का देना है। तो आज के लिए इतना ही करते हैं, और अगर आपको चैनल के कंटेंट यूज़फुल लगते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you so much.